हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम Journalise द फॉलोइंग ट्रांजैक्शन इस पर एक पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इसी तरह के क्वेश्चंस आपकी एग्जाम में भी आते रहते हैं। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे इन सभी ट्रांजैक्शंस की जर्नल एंट्री की जाती है, वो हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अगर आपने इसको अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे का लाल बटन दबाकर इसको सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल, बेल आइकन दबाना मत भूलना दोस्तों, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन, हर नए वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपके पास आती रहे। चलिए तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ये क्वेश्चन है हमारे सामने, Journalise द फॉलोइंग ट्रांजैक्शंस, जिसमें हमारे पास कुछ पाँच छः ट्रांजैक्शंस दिए हैं और क्या-क्या दिया है इन्फॉर्मेशन देखो। All numbers are for 2020, dates दी है, जो भी ट्रांजैक्शन हुआ वो दिया है और उसकी अमाउंट्स हमको दी गई है। अभी हमको इन सभी ट्रांजैक्शंस को जर्नल में एंटर करना है, Journalise करना है। इसका मतलब जर्नल जो एक बुक ऑफ अकाउंट है उसमें हमको इन सभी चीज़ों की एंट्री करनी है। आइए तो समझते हैं कैसे हम इन सभी ट्रांजैक्शंस की एंट्री करेंगे। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि भाई जर्नल का फॉर्मेट किस तरह से होता है। अगर आप देखोगे आपको करना क्या है, इस तरह का फॉर्मेट आपने अपनी नोटबुक में बनाना है और इसी के अंदर क्योंकि हमारी सारी ट्रांजैक्शंस की एंट्री होने वाली है। इसके क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, क्या-क्या कॉलम्स हैं हमारे पास दिख रहे हैं दोस्तों। पहला कॉलम हम यहाँ पे देख सकते हैं वो है डेट का कॉलम। डेट यानी simple चीज़, जिस डेट को ये ट्रांजैक्शन हुआ था उसको हम यहाँ पर रिकॉर्ड करने वाले हैं। दूसरा कॉलम जो हमें दिखता है वो है पर्टिकुलर्स, यानी जो भी है किसी भी अकाउंट का नाम है, Debit है, Credit है या उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो भी कुछ है, हम वो इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखने वाले हैं दोस्तों। कैसे लिखना है वो मैं आपको प्रैक्टिकली आगे जाके समझाने वाला हूँ। तीसरा कॉलम हमें जो यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों, इसे कहते हैं एल एफ या लेजर फोलियो। अब लेजर फोलियो बहुत सी बार जब आप एग्जाम में इसको सॉल्व कर रहे हो, आपने ये कॉलम खाली ही रखना है। क्यों खाली रखना है, तो फिर ये कॉलम है किस लिए, वो एक मिनट में समझिए दोस्तों। लेजर फोलियो का मतलब है आपकी जो लेजर बुक है। दोस्तों प्रोसेस अगर हम देखें Accounting की तो क्या होता है, आप जब भी हर ट्रांजैक्शंस की जर्नल एंट्री कंप्लीट हो जाए तो उन ट्रांजैक्शंस को आप उनके रिस्पेक्टिव अकाउंट में पास ऑन करते हो। यानी जैसे अगर हम यहाँ पे कहें, कहें कि आप फर्नीचर अकाउंट आपने यहाँ पे बनाया है कि आपने फर्नीचर परचेज किया है, तो यहाँ पे एक फर्नीचर की एंट्री होती है। अभी फर्नीचर से रिलेटेड जितनी भी एंट्रीज होंगी वो लेजर नाम की बुक में एक ही पेज पर जाएंगी और उस पेज को कहा जाता है लेजर फोलियो।
तो फर्नीचर का पेज कौन से पेज नंबर पे है, वो पेज नंबर यहाँ पे आता है, वो यहाँ पे आएगा, इसे हम कहेंगे लेजर फोलियो। और उसके बाद में जो आता है दोस्तों, ये जो दो कॉलम्स है, Debit या Credit, याद रखना Debit की अमाउंट आप यहाँ लिखोगे और Credit की अमाउंट यहाँ पे लिखोगे। जब यहाँ पे अमाउंट होगा तो उसके सामने कुछ नहीं आएगा, और जब Credit की अमाउंट होगा तो उससे पहले Debit के अंडर कुछ नहीं आएगा। दोनों में से एक ही जगह पे आप एक समय की एंट्री करेंगे। ये हो गया simple सा फॉर्मेट जर्नल का। और अब देखते हैं हमारे इस क्वेश्चन की तरफ, कैसे इसे सॉल्व किया जा सकता है। बिल्कुल आसान है दोस्तों, आज के इस वीडियो के बाद आप कभी भी नहीं भूलोगे कि journal entries किस तरह से की जाती है। आइए देखते हैं। सबसे पहली एंट्री हमारे पास दी गई है, वो कहते हैं Mohan started business with cash of eighty thousand rupees. दोस्तों हर क्वेश्चन में पहली एंट्री आपकी इसी तरह की होने वाली है, या क्योंकि जो भी बिजनेस ओनर होता है वो जब बिजनेस शुरू करता है तो वो कुछ कैश उस बिजनेस में डालता है, और इसी तरह की एंट्री आपको हर बार, यानी आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करो, इस एक ट्रांजैक्शन के दो मार्क्स आपके पक्के हो गए हैं, ये समझ के आप रखिएगा दोस्तों। तो ध्यान देना इसको हम क्या करने वाले हैं। सबसे पहला काम हमको यहाँ पे करना है दोस्तों, इसमें आइडेंटिफाई कीजिए कि कौन से दो अकाउंट्स इन्वॉल्व है इसमें, इसमें कौन से दो अकाउंट्स इन्वॉल्व हैं उनको हम पहले समझेंगे। तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि Mohan started business with cash, यानी एक अकाउंट तो हमारे पास है, क्या आया है आपके पास, कैश आया है, तो पहला अकाउंट आपके पास आता है कैश अकाउंट। अब समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं नीचे कुछ वर्किंग करने वाला हूं, बस आपको समझाने के लिए। प्रैक्टिकल में, एग्जाम में आपने ये नहीं करना है, इसको सीधा इस जर्नल के फॉर्मेट में पोस्ट करना है। कैसे पोस्ट करना है वो मैं कुछ ही मिनट्स में आपको बताने वाला हूं, ध्यान देना दोस्तों। तो पहला अकाउंट हमारे पास है कैश अकाउंट, तो इसीलिए हमने यहाँ पे लिख लिया एक अकाउंट है कैश अकाउंट, और दूसरा अकाउंट कौन सा दिख रहा है दोस्तों, किसने दिए हैं पैसे, मोहन ने। किस लिए दिए हैं, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। दोस्तों जब भी पैसा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए दिया जाता है उसे कहा जाता है capital. तो ये capital किसने दिया है, this is Mohan's capital account. तो इसीलिए यहाँ पे हमारे दो अकाउंट बन गए, एक अकाउंट है आपका कैश अकाउंट और एक अकाउंट है मोहन्स capital अकाउंट। या यहाँ पे अगर आप ये नाम नहीं भी लिखते हो तो भी ठीक है, सिर्फ capital अकाउंट भी आप इसको कह सकते हो। अब जब हमको दो अकाउंट्स का टाइप, दो अकाउंट समझ में आ गए हैं कौन से हैं, तो अभी बस ढूंढो कि ये कौन से टाइप में आते हैं। अब जैसे पहला देखा जाए तो कैश, कैश क्या है दोस्तों, आपके लिए एक एसेट है, और एसेट्स का कौन सा अकाउंट होता है, एसेट्स का अकाउंट होता है रियल अकाउंट। दोस्तों अगर आपको इस रिलेटेड अभी भी कोई क्वेरी है तो मेरा इससे पहले वाला जो वीडियो है जिसमें मैंने सभी टाइप के अकाउंट्स और उनसे रिलेटेड गोल्डन रूल्स हैं वो भी समझाए हैं। अगर आप उनसे रिलेटेड क्लियर नहीं हो तो पहले उस वीडियो को जाके देखिएगा और फिर यहाँ से आगे का प्रॉब्लम कीजिएगा। दोस्तों आपकी सुविधा के लिए मैं उस वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपके लिए।
तो हमने देखा कैश अकाउंट है, तो कैश अकाउंट हमेशा जो कि एसेट है, इसीलिए उसका अकाउंट होता है रियल अकाउंट। कैश अकाउंट होता है रियल अकाउंट। और capital अकाउंट, अब capital क्या है दोस्तों? capital आपकी बिजनेस में जो आया है, capital कहाँ से आता है? आपके ओनर ने आपको capital दिया है, लेकिन ये capital देने वाला कौन है? It is mister Mohan. और मोहन कौन है? He is a person. तो ये हो गया आपका पर्सनल अकाउंट। तो इसलिए यहाँ पे दो अकाउंट्स आ गए, एक आ गया रियल अकाउंट, एक आ गया पर्सनल अकाउंट। अभी उनके रूल्स निकालो। रियल अकाउंट के लिए क्या रूल होता है? Debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पे कैश अंदर आई है या बाहर गई है? कैश अंदर आई है बिजनेस के अंदर। So debit what comes in, so cash has come in, तो इसीलिए हम उसको क्या करेंगे? Debit करेंगे। और पर्सनल अकाउंट के रूल्स क्या है? Debit the receiver and credit the giver. अब मोहन यहाँ पे कौन है, रिसीवर है या गिवर है? Mohan is the giver. So since Mohan is giver, credit the giver is the rule. अब हमारे पास स्ट्रक्चर बन गया है, बेस तैयार हो गया है। अब बस यहाँ पे डेटा एंट्री करना बाकी है दोस्तों। तो डेटा एंट्री किस तरह से की जाती है? सबसे पहले हम यहाँ पे जो लिखेंगे वो है हमारी डेट। ये ट्रांजैक्शन था फर्स्ट जनवरी 2020 का, तो इसलिए यहाँ पे आप अपनी डेट लिख दीजिए। अब स्ट्रक्चर ध्यान से देखना दोस्तों, हमेशा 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 Debit एंट्री जो है वो सबसे पहली आनी चाहिए और Credit एंट्री जो है वो बाद में आती है। इसका कोई खास रीज़न नहीं है, लेकिन ये सिस्टम है जो कि दुनिया भर में फॉलो होती है, इसलिए हम भी यही सिस्टम फॉलो करेंगे। अब Debit की एंट्री को किस तरह से लिखा जाता है, कौन से अकाउंट में Debit हुआ है? कैश अकाउंट में Debit हुआ है। तो अगर कैश अकाउंट में Debit है तो हम यहां पे लिखेंगे cash account debited D R dot. वैसे Debit वर्ड में आर आता ही नहीं है, लेकिन फिर भी इसको डी आर लिखते हैं, यस, क्योंकि इसका फुल फॉर्म है Debit रिकॉर्ड, इसीलिए डी आर डॉट। अच्छा, ये इसी तरह से लिखा जाता है, ओके। कैश अकाउंट लिखो, फिर कुछ स्पेस छोड़ दो और इस कॉलम के अंत में लिखना डी आर डॉट, यानी इससे हम पढ़ते हैं कैश अकाउंट डेबिटेड। ये आधा हो गया। अब हमने Debit की एंट्री की है, अभी Credit की एंट्री करना बाकी है। Credit की एंट्री कैसे होती है दोस्तों? इसी के नीचे इसी कॉलम के अंडर हम लिखेंगे, अब कौन सा अकाउंट है? मोहन्स capital अकाउंट है, तो यहां पे लिख दीजिए टू मोहन्स capital अकाउंट। अच्छा, Credit की एंट्री लिखते समय यहां पे कुछ स्पेस छोड़ना जरूरी है ताकि आपको बाइफर्केशन पता चलता है। Debit की एंट्री बिल्कुल इस लाइन के सटीक लिखना है, लेकिन Credit एंट्री के लिए यहां पे स्पेस छोड़ने के बाद लिखना है आपने यहां पे। तो टू मोहन्स capital अकाउंट क्या है? क्रेडिटेड। अच्छा, और एक चीज, Credit एंट्री लिखते समय यहां पे आपको सीआर लिखना बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है। Debit के लिए डीआर लिखना जरूरी है, लेकिन Credit के लिए सीआर मत लिखना, नॉट नेसेसरी. और यहाँ पे क्या करना है, अमाउंट लिखना है। कितनी अमाउंट का ट्रांजैक्शन था भाई, एटी थाउजेंड का था। तो कैश कितनी आई है आपके पास, Debit कितनी हुई है, एटी थाउजेंड। तो अगर जितनी कैश Debit होती है उतनी ही कैश आपकी Credit होनी चाहिए, ये याद रखिएगा। जितनी कैश Debit होगी एटी थाउजेंड तो उतनी ही कैश Credit होती है। तो यहाँ पे अगर एटी थाउजेंड है, यहाँ पे भी एटी थाउजेंड आएगा और एटी थाउजेंड के सामने यहाँ डैश लगा दिया और यहाँ पे डैश लगा के फिर यहाँ पे एटी थाउजेंड। क्यों? ये Debit एंट्री है इसलिए Credit निल है, और ये Credit एंट्री है इसलिए Debit निल है। दोस्तों यहाँ पे हमने कर लिया हमारा पहला जर्नल ट्रांजैक्शन की एंट्री कंप्लीट, है ना आसान। अब आगे के क्वेश्चंस देखते हैं। अब आपको इतना टाइम नहीं लगेगा समझने में, ये आप मन में कर लिया करो। ये मैं, ये जो नीचे का पार्ट मैंने आपको दिखाया है ना, इस लाइन के नीचे वाला पार्ट, ये मैं समझने के लिए आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, लेकिन आप इसको मन में कर सकते हैं। और अगर आप इसको मन में कर लेंगे, प्रैक्टिस हो जाए, तो फिर आप इन क्वेश्चंस को बहुत ही जल्द सुपर फास्ट वे में इनको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट ट्रांजैक्शन। अच्छा, अगले ट्रांजैक्शन को जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं। आपने ये Debit और Credit की एंट्रीज कर ली तो उसके नीचे छोटे से अक्षरों में ब्रैकेट में इसका नरेशन लिखना मत भूलना। नरेशन का कोई फॉर्मेट नहीं है, वो हमारी शब्दों में हम लिख सकते हैं, लेकिन सिर्फ इसकी स्टार्टिंग जो है वो बीइंग से शुरू होती है। Being business started with cash, मतलब क्या है, अब ये Debit और Credit से शायद सबको समझ में नहीं आएगा कि भाई कौन सा ट्रांजैक्शन था, इसीलिए ये सीधी भाषा में हम यहाँ पे इसका नरेशन या इसका क्या मतलब है इस एंट्री का वो लिख लेते हैं कि भाई ये एटी थाउजेंड क्यों Debit हुआ, क्यों Credit हुआ, क्योंकि बिजनेस स्टार्ट किया है कैश के साथ में। और किसने दिया है बिजनेस? मोहन ने दिया है। कौन से फॉर्म में दिया है? कैश में दिया है। इसीलिए ये नरेशन लिखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसके मार्क्स भी होते हैं एग्जाम की दृष्टि से भी और अकाउंट्स रीड करने की दृष्टि से भी ये नरेशन। अगला ट्रांजैक्शन देखते हैं दोस्तों। अब हमें यहाँ पे क्या दिया है, purchase goods from Ram on credit rupees thirty thousand. अच्छा दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूं, ध्यान से सुनिएगा। जब भी Credit ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व होता है, जब भी Credit ट्रांजैक्शन होता है तो उस व्यक्ति का नाम बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। हमको उस व्यक्ति के या जिस पार्टी से आप Credit ले रहे हो या जिनको आप Credit दे रहे हो उनका नाम मेंशन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है दोस्तों। क्यों? क्योंकि भाई पता तो लगना चाहिए किससे Credit लिया है या किसको Credit दिया है। या फिर परचेज वाले गुड्स लेकर आ जाएंगे, बोलेंगे सिर्फ उधार लिया है, लेकिन भाई उधार किससे लिया है, किसको चुकाना है, वो नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए याद रखना, जब भी Credit ट्रांजैक्शन हो तो आप उस पार्टी के नाम से, उस इंडिविजुअल के नाम से अकाउंट बनाएंगे। हाँ, अगर ये कैश अकाउंट होता तो ये नाम कोई मायने नहीं रखता है, सिर्फ आपको कैश अकाउंट में एंट्री करना पड़ेगा। लेकिन अगर Credit ट्रांजैक्शन है तो यहाँ पे उस पार्टी का नाम, जैसे इस केस में राम का नाम आपको लेना होगा दोस्तों।
जी हाँ, तो देखते हैं किस तरह से है, कौन से दो अकाउंट्स इसमें इन्वॉल्व है। एक तो हमको पता चल गया कि राम का अकाउंट है और दूसरा परचेज्ड गुड्स। अच्छा दोस्तों, जब भी परचेज और सेल ऑफ गुड्स होता है ना, तो गुड्स अकाउंट कभी भी मत यूज करना। There is no account as goods account that we use. हमको हमेशा परचेज अकाउंट या सेल्स अकाउंट यही यूज करने होंगे, ये याद रखना। अब इसके पीछे एक रीजन है, वो मैं कभी फुर्सत से अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी के लिए इतना समझिए कि आप गुड्स नाम से अकाउंट नहीं बना सकते, आपको या तो परचेज अकाउंट लिखना होगा या सेल्स अकाउंट लिखना होगा। अच्छा, अगर आप रीजन जानना चाहते हो तो एक मिनट में बता देता हूं। परचेज और सेल्स अगर दोनों आप गुड्स में करते हो तो होगा क्या, आपने जो खरीदे हैं गुड्स वो सस्ते खरीदोगे और जो बेचोगे सेल होगा वो महंगा होगा, उसमें मिसमैच हो जाएगा, क्योंकि आप तभी तो आप प्रॉफिट बना पाओगे। लेकिन Accounting कहता है कि भाई इसमें मिसमैच नहीं होना चाहिए, परचेज और सेल्स का वैल्यू सेम होना चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है। और इसीलिए हम परचेज के अकाउंट अलग और सेल्स के अकाउंट अलग बनाते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे हमें दो अकाउंट्स कौन से मिल गए। पहला अकाउंट मिल गया परचेज अकाउंट और दूसरा अकाउंट मिला है हमको राम्स अकाउंट, क्योंकि राम ने हमको Credit दिया है तो भाई दूसरा अकाउंट है राम का अकाउंट। अब इनके टाइप निकालिए, कौन से टाइप में आता है। परचेज अकाउंट क्या है, परचेज आपका, आपने गुड्स खरीदा, मटेरियल खरीदा, तो परचेज आपका खर्चा हो गया है। अगर खर्चा हो गया है तो वो आपका एक्सपेंस है, और अगर एक्सपेंस है तो आपके सभी इनकम और एक्सपेंस कौन से अकाउंट में आते हैं, वो आते हैं आपके नॉमिनल अकाउंट में। अब राम का अकाउंट क्या है, राम तो इंसान है, व्यक्ति है, तो उनका होगा पर्सनल अकाउंट दोस्तों, nominal account and personal account. अब नॉमिनल के रूल क्या है, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. अभी purchase is an expense, purchase is an expense, तो अगर एक्सपेंस है तो क्या करेंगे, debit all expense and losses, इसीलिए परचेज अकाउंट Debit होगा। और पर्सनल के रूल क्या है, debit the receiver and credit the giver, debit receiver and credit the giver. अब यहां पे राम ने आपको Credit दिया है या Credit लिया है, Ram is the giver, so rule is debit the receiver and credit the giver, तो इसीलिए Ram's account would be credited. तो बेस बन गया है। तो अब चलिए एंट्रीज कर देते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे डेट 6 जनवरी 2020। शुरुआत करते हैं Debit अकाउंट से। कौन सा Debit है, purchase account debited, purchase account अंत में लिखेंगे D R dot debited to, कौन से अकाउंट के लिए है, टू राम्स अकाउंट क्रेडिटेड, कितने से, 30,000, Debit भी 30,000 है तो Credit भी 30,000 का आएगा। Simple, purchase account debited by 30,000 to Ram's account credited by 30,000। और अंत में नरेशन लिखना मत भूलना, being purchase on credit from Ram. दोस्तों ये नरेशन आप अपने शब्दों में बना सकते हो, बस इससे मतलब क्लियर होना चाहिए कि भाई ये किस चीज़ का ट्रांजैक्शन है। इसलिए ये नरेशन जो होता है वो अपने लिए होता है, इसलिए उसको ब्रैकेट्स में लिख लेते हैं। लेकिन हाँ, एग्जाम में लिखना ज़रूरी है, इसके मार्क्स भी होते हैं एग्जाम में, याद रखना दोस्तों। ओके, तो चलते हैं आगे। अब तीसरा ट्रांजैक्शन है सोल्ड गुड्स ऑन कैश। अब सीधी बात है, मैंने आपको बोला अगर Credit नहीं है, कैश अकाउंट है, कैश ट्रांजैक्शन है तो कैश अकाउंट इन्वॉल्व हो जाता है। और दूसरा सोल्ड गुड्स, अब मैंने बोला गुड्स के लिए या तो परचेज होगा या सेल्स होगा, तो कौन से दो अकाउंट बन गए? बिल्कुल simple हो गया ना, एक अकाउंट बन गया आपका कैश अकाउंट और दूसरा अकाउंट बन गया सेल्स अकाउंट। दो अकाउंट्स बिल्कुल सीधे सीधे सामने हैं आपके। अब बताइए कैश अकाउंट में कैश का टाइप क्या है? कैश आपका एसेट है, एसेट है तो रियल अकाउंट है। और सेल्स क्या है? सेल्स से आपको क्या आता है? सेल्स से आपको आता है इनकम। तो sales account is income expense का कौन सा अकाउंट होता है टाइप? वो होता है नॉमिनल अकाउंट। इनकम एक्सपेंसेस का होता है नॉमिनल अकाउंट। तो ये रियल और ये नॉमिनल अकाउंट। ओके, अब बताइए कैश अंदर आई है या बाहर गई है? क्योंकि रियल अकाउंट का रूल है debit what comes in and credit what goes out. अगर आपने सेल किया तो कैश प्राप्त होगी ना, तो cash comes in, and when it is real account rule is debit what comes in, तो इसलिए कैश अकाउंट को Debit करेंगे। और नॉमिनल का क्या रूल है? Debit all expenses and credit all incomes and gains. Sale आपका इनकम है तो इसीलिए उसको Credit करेंगे दोस्तों। simple, बिल्कुल आसान होते जा रहा है। देखो दोस्तों आप बहुत बढ़िया कर रहे हो और मैं, मैं जानता हूँ आप इसको और एक दो बार प्रैक्टिस कर लो, आप बहुत बढ़िया से इसको समझ जाओगे और आसानी से कर लोगे सर ट्रांजैक्शंस को। Let us start. पहले तो लिखेंगे डेट, जो भी डेट है डाल देंगे। फिर कैश अकाउंट डेबिटेड कितनी अमाउंट से? 6000। और Credit में क्या करेंगे? टू सेल्स अकाउंट, कौन सा अकाउंट Credit हुआ है? टू सेल्स अकाउंट, कितनी अमाउंट से भाई? फिर से 6000 से Credit हुआ है। अब नरेशन आप बोलो तो क्या लिख सकते हैं नरेशन? आप सोचो, आप अपने शब्दों में लिख सकते हो। Being sold goods for cash, goods बेचे हैं कैश में, इसीलिए सिक्स थाउजेंड रुपीज Debit और Credit हुआ है कैश अकाउंट में और सेल्स अकाउंट में। इतना आसान है, मजा आ रहा है दोस्तों? अगर मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना दोस्तों। और अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करना दोस्तों। ओके, अगला ट्रांजैक्शन है bought furniture from Yash for cash. अच्छा, अब एक बात बताइए, यहाँ पे मैंने आपको बोला था अगर Credit ट्रांजैक्शन है तो नाम ज़रूरी है। क्या ये Credit ट्रांजैक्शन है? बिल्कुल नहीं। तो क्या ये नाम ज़रूरी है? बिल्कुल भी नहीं। तो कौन से दो अकाउंट आपको यहाँ पे लगेंगे? एक तो लगेगा कैश अकाउंट और दूसरा लगे, कौन सा है दूसरा? बॉट फर्नीचर। तो फर्नीचर अकाउंट है भाई। फर्नीचर क्या है आपका? फर्नीचर एसेट है।
तो कौन से दो अकाउंट्स मिल गए? एक अकाउंट है फर्नीचर अकाउंट और दूसरा अकाउंट है कैश अकाउंट, क्योंकि आपने बॉट फर्नीचर, फर्नीचर खरीदा तो कैश गया है। अब फर्नीचर क्या है आपके लिए? Furniture is an asset, asset है तो रियल अकाउंट, और कैश क्या है? कैश भी तो एसेट है, तो इसीलिए कैश का भी रियल अकाउंट है। तो दोनों रियल अकाउंट्स है दोस्तों, तो एक ही रूल में आपके दोनों काम हो जाएंगे। बोलिए रियल अकाउंट का रूल क्या है? Debit what comes in and credit what goes out. अब आपने फर्नीचर खरीदा है तो बिजनेस के अंदर क्या आया? फर्नीचर आया, सो फर्नीचर कम्स इन, तो इसीलिए क्या करो, Debit what comes in. और क्या गया? कुछ खरीदा तो पैसा बाहर जाता है, देना पड़ता है, तो कैश गोज आउट। और जो अगर कैश बाहर जा रही है, Credit what goes out. इतना simple है। एक बार आपके रूल्स ध्यान में आ गए, सिस्टम समझ गए ना, तो बहुत आसान है दोस्तों। बहुत बढ़िया कर रहे हो आप, और भी बढ़िया करोगे आगे जाकर। चलिए करते हैं। अब इसको हम फॉर्मेट में डालते हैं। पहले तो लिखिए डेट, जो भी डेट है आप डाल देंगे। बहुत बढ़िया। फर्नीचर अकाउंट डेबिटेड, कितने के लिए, कितना अमाउंट है भाई? एट थाउजेंड है तो लिख दो एट थाउजेंड। Debit में एट थाउजेंड, Credit में डैश। अब वही अमाउंट नीचे आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या आएगा? कैश अकाउंट इज क्रेडिटेड, तो लिखो टू कैश अकाउंट। दोस्तों मैंने बोला ये टू का क्या मतलब है, जरूरी नहीं है समझना। Credit है तो टू लिखना, Credit एंट्री है तो टू कैश अकाउंट लिखना। इसको आप ऐसे पढ़ सकते हो, furniture account debited to cash account, कितने से? एट थाउजेंड से। एंट्री कंप्लीट हो गया है, बस नरेशन लिख दो, being bought furniture for cash या being furniture purchased for cash. ये नरेशन आपने अपने लिए लिखना है, आपको उस ट्रांजैक्शन का मतलब समझ में आना चाहिए, उस हिसाब से ये लिखा करो। अगला transaction, paid salary to manager. दोस्तों क्या यहाँ पे बोला है कैश में दिया, चेक से दिया, Credit पे दिया, मैनेजर का नाम क्या है, कोई ज़रूरत नहीं है हमको। यहाँ पे दो चीज़ें हमें इंपॉर्टेंट है, क्या है? paid salary, तो क्या दिया? सैलरी दिया। अच्छा मैनेजर कौन सा मैनेजर है, हमें उससे भी कोई लेना देना नहीं है। पेड हो गया यानी क्या हो गया, ऐसे अज्यूम है कि आपका कैश चला गया है दोस्तों। हाँ पे करने वाले होते तो सोचना पड़ता, बैंक है या कैश है या क्या है, लेकिन यहाँ पे जो आप दे चुके हो तो उसमें सीधा सीधा आपका कैश अकाउंट इन्वॉल्व हो जाता है। जो पेड है ऑलरेडी, हमेशा याद रखना जो पेड है उसमें Credit तो नहीं आएगा, इसीलिए कैश ट्रांजैक्शन ही आएगा उसमें हमेशा। और दूसरा क्या है, paid salary. भाई सैलरी क्या है, सैलरी एक्सपेंस है, तो दो अकाउंट्स आपके मिल गए, एक है आपका सैलरी अकाउंट और दूसरा है आपका कैश अकाउंट। बिल्कुल सही। अब सैलरी बोलो, इनकम है, एक्सपेंस है, क्या है? एसेट तो नहीं है, सैलरी एक्सपेंस है, इसीलिए वो आता है नॉमिनल अकाउंट। और कैश एसेट है, अभी तो ये लर्न हो गया होगा, रट्टाफाई हो गया होगा, तो कैश एसेट है तो रियल अकाउंट। अब नॉमिनल का रूल क्या है, debit the expenses and losses and credit all incomes and gains. Salary expense है तो उस, उसको Debit करो, और real account cash coming in और going out, cash goes out. अगर कैश गोज आउट तो उसको Credit कीजिए।
बन गया आपका बेस रेडी है। अब डेट डालिए सबसे पहले और फिर क्या करेंगे, salary account debited, salary account debited, amount 6500। उसके ऑपोजिट कौन से अकाउंट को Debit कर रहा है, टू कैश अकाउंट, कितने के लिए, 6500। Salary account debited, cash account credited, 6500। और ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, being salary paid to manager, salary paid to manager, that is your narration, that's it. दोस्तों हो गया ट्रांजैक्शन, हो गई ट्रांजैक्शन की entry. Paid rent to landlord in cash, क्या है भाई, आपका जिधर प्लांट है जहां पे आप बिजनेस कर रहे हो उस चीज का आपको रेंट देना पड़ता है। किसको रेंट देते हो आप? रेंट देते हो लैंडलॉर्ड को। कौन है लैंडलॉर्ड आपका? लैंडलॉर्ड यानी जिसके, जिसकी वो जगह है जिसको आप रेंट पे करते हो, वो आपका लैंडलॉर्ड है। तो paid rent to landlord in cash. अच्छा, तो कैश में दिया है तो यानी एक अकाउंट कैश है आपका, ये क्लियर हो गया। अब दूसरा अकाउंट लैंडलॉर्ड का आएगा या रेंट का आएगा, आप बताओ दोस्तों। लैंडलॉर्ड का, लैंडलॉर्ड कौन है? पार्टी है ना। और मैंने आपको पहले बोला था अगर Credit है तो पार्टी का नाम आएगा, अगर कैश है तो पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। अगर कैश है तो लैंडलॉर्ड को भूल जाओ, सिर्फ रेंट अकाउंट बनाओ तो दो अकाउंट बन जाएंगे, एक होगा आपका रेंट अकाउंट और दूसरा है आपका कैश अकाउंट। अब रेंट अकाउंट क्या है, कौन से टाइप में आता है? रेंट क्या है आपका? एक्सपेंस है भाई। एक्सपेंस किस में आता है? इनकम और एक्सपेंस आते हैं नॉमिनल अकाउंट में, तो ये है नॉमिनल। और कैश क्या है? कैश अब ये रट गया होगा आपका, कैश रियल अकाउंट है क्योंकि वो एक एसेट है, कैश रियल अकाउंट है। अब नॉमिनल में रेंट क्या है, इनकम है या एक्सपेंस है? एक्सपेंस है। तो अगर एक्सपेंस है तो रूल क्या है? Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. तो इसलिए इसको Debit करो, एक्सपेंस है इसलिए। कैश कमिंग इन और गोइंग आउट, रेंट पे किया तो कैश गोज आउट। अगर कैश गोज आउट तो रूल है debit what comes in, credit what goes out. तो credit the cash account, cash account को Credit किया, बेस रेडी है, डेट डालो और ट्रांजैक्शन कंप्लीट करो। तो डेट आ जाएगा ट्वेंटियथ जैन 2020। पर्टिकुलर्स में क्या आएगा? सबसे पहले आएगा आपका रेंट अकाउंट डेबिटेड, कितने से Debit होगा भाई? वन थाउजेंड रुपीज से। और Credit अकाउंट कौन सा है? टू कैश अकाउंट क्रेडिटेड, कितनी अमाउंट? वन थाउजेंड रुपीज अगेन। दोस्तों एक चीज बाकी है, वो है नरेशन, तो लिख दीजिए narration, being rent paid to landlord, that's it, transaction हो गया। दोस्तों अगर आपने ध्यान दिया होगा, आपने सभी ट्रांजैक्शंस को कर लिया है, फिर कोई भी कॉम्बिनेशन में आ जाए, दोनों रियल है या real nominal, nominal real personal nominal, real personal, किसी भी कॉम्बिनेशन के कोई भी अकाउंट्स आने दो, आपको इसी तरह से हर तरह की एंट्री करनी है। अगर आप इस, आपने इस वीडियो को ध्यान से सुना है, समझा है, तो आने दो कोई भी ट्रांजैक्शन, आप उनकी जर्नल एंट्री आसानी से कर दोगे कुछ ही सेकंड्स में।
जी हाँ दोस्तों, बिलीव मी, एक एक ट्रांजैक्शन की एंट्री करने के लिए आपको पाँच सेकंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। इतने बढ़िया तरीके से अभी आपको जर्नलाइजिंग।